Hello friends, math का एक क्वेश्चन हमारे पास है, आइए हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। A number when divided by 899 gives a remainder 63. If the same number is divided by 29 the remainder will be. Question क्या कह रहा है कि कोई नंबर है उसको जब 899 से हम डिवाइड करते हैं तो हमें रिमाइंडर जो मिलता है वो क्या मिलता है, 63 मिलता है। अब क्या कह रहा है कि उसी नंबर को मान लीजिए हमने x मान लिया, उसी नंबर को अगर हम 29 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या बचेगा, ये हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम देख लेते हैं कि पहले जो ये डिवाइड हो रहा था 899 से, उसके बीच में और 29 से जो अब डिवाइड हो रहा है, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन है क्या। तो हम सिंपली देख पाते हैं कि 899 को जब हम 29 से डिवाइड करते हैं तो ये कंप्लीटली डिवाइड होता है और 31 टाइम्स जाता है। It means कि <clears throat> 29 जो है वो 899 का फैक्टर है। ठीक है, तो हम आगे प्रोसीड करने के लिए इस क्वेश्चन में हमें कुछ नहीं करना होता। जो ये रिमाइंडर आया हुआ है, जो ये रिमाइंडर बचा है 899 से डिवाइड करने के बाद, चूंकि 29 899 का फैक्टर है, it means हम इस 63 को अगर 29 से डिवाइड कर दें तो जो रिमाइंडर आएगा वही हमारा रिमाइंडर x को भी डिवाइड करने पे या एक सर्टेन नंबर को भी डिवाइड करने पे आएगा। तो हम यहाँ पे 63 को डिवाइड कर लेते हैं 29 से। आप देखेंगे कि इस केस में जो रिमाइंडर आएगा वो 5 आएगा। ठीक है।